Hello founders, good morning to all of you. आशा करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे हो। जैसे कि मैंने सुबह में वीडियो में बताया था आप सबको कि ऐश सर आने वाले हैं, जो ओ कनेक्ट में एक वेबिनार हो रहा था रॉन होलबर्ट का, उसमें ऐश सर आ, आ रहे हैं। मैंने बताया था एंड मैंने ये भी बताया था कि आपको मैं उसका अपडेट भी दूंगा इस चैनल पे। तो देखो, मैं जैसे मैंने बताया था वो अपडेट लेके चले आए। तो वहाँ पर ढेर सारा बातें हुआ, बहुत सारे लीडर्स लोग थे एंड ऐश सर भी आए थे, मौजूद थे। एंड उसके बाद जो बातचीत हुआ आपके साथ वो शेयर करना चाहता हूँ। तो मेनली वहाँ पर क्या बात हुआ, जर्नी के बारे में बताया गया कि 2018 से कैसे हमने ये शुरुआत किया और आज देखते देखते 2023 के लास्ट में पहुँच चुके हैं एंड कुछ दिन के अंदर अंदर 2024 में भी पहुँच जाएंगे। हाँ, तो इसमें से पहले बात हम आपको बताना चाहूँगा कि हमारा जो शुरुआत है उसके बारे में पहले आपको बताना चाहूँगा कि जो शुरुआत है वो हुआ था एक्चुअली हमारा जो ओ फाउंडर, आप आज जानते हो कि हमारे पास एक ओ फाउंडर वेबसाइट है, लेकिन ये पहले नहीं था। पहले हमारा था गो फाउंडर, तो जिसको वेबसाइट से हम गो फाउंडर से ओ फाउंडर में ट्रांसफ़र होना पड़ा। तो वो गो फाउंडर जब आया था उसका डेट था एक्चुअली ऑफिसाइट ऑफिशियल वेबसाइट जब लॉन्च हुआ था उसका डेट था वो ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर 2018। तो वो डेट कौन सा था, ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर। एंड आज कौन सा डेट है, आज है ट्वेंटी थर्ड दिसंबर। तो पाँच साल पूरा होने वाले हैं, है ना। तो कल हम उसका ऑनलाइन एनिवर्सरी मनाएंगे जो पाँच साल का हो चुका है। हम ऑनलाइन मनाएंगे इसको कि पाँच साल हम कंप्लीट कर चुके हैं। हाँ, पहले से बहुत लोग जुड़ रहे थे, बातचीत हो रहा था, वेबिनार वगैरह वो सब चल रहा था, लेकिन ऑफिशियली कब सब ज्वाइन हुआ, ऑफिशियली ज्वाइन हुआ ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर को टू थाउजेंड एटीन में। एंड आज होने वाला है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर कल, तो पाँच साल कंप्लीट हो जाएंगे, उसका एनिवर्सरी हम कल मनाएंगे ऑनलाइन पे। ओके, इसके अलावा इसके अलावा उन्होंने जो चीज़ किया कि हमने कैसे वो जर्नी शुरुआत किया, उन्होंने उनका फैमिली के साथ बातचीत किया, सपना देखा कैसे ह्यूमैनिटी को अपलिफ्ट किया जाए, कैसे लोगों की मदद किया जाए, इसके बारे में ये सब कुछ देखा उन्होंने, हम्म, देखा, समझा एंड उसके बारे में फिर उन्होंने स्टेप उठाया, ये चीज़ शुरुआत किया onpassive का। एंड onpassive के शुरुआत की जर्नी में हम जुड़े एक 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 करके हम लोग, जिसका जब किस्मत चमकाया, जिसका जब वक्त आया, वो सब एक एक करके हम इस जर्नी में ज्वाइन हुए। एंड जो जर्नी सबसे ब्यूटीफुल है, हम्म, सबसे ब्यूटीफुल क्यों क्यों है, क्योंकि देखो वो जर्नी में कोई मज़ा नहीं जहाँ पर मतलब पूरा, मतलब क्या बताऊँ आपको। तो इस पाँच साल का जर्नी जो था इसमें हम बहुत से सारे अप्स एंड डाउन देखिए, है ना। ग्राफ के जैसे एक बार ऊपर उठा, सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, लाइफ में बहुत मज़ा आ रहा है, फिर उसके बाद अचानक कोई बुरा न्यूज़ आ गया, ये क्या होगा, ये क्या होगा, फिर से वो हम प्रॉब्लम्स आ गए, वो फिर वो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ, सॉर्ट आउट हुआ, फिर से एक बॉम्ब फटा, वो ऐसे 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 हमारा ज़िंदगी चलते रहे। पाँच साल का जर्नी चलते रहे। एंड पाँच साल में बहुत सारे लीडर्स ने पहले ज्वाइन किया, फिर एक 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 करके सब ने ज्वाइन किया, उसके नीचे अंडर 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 में हमने सबने ज्वाइन कर करके आज इस तक तक पहुंचा, इस मुकाम तक हम पहुंच गए कि हम एक सी चीज़ पता है आप सबको कि हम सब एक जगह पर है। कहाँ पर? एक जगह पर, एक ही प्लेटफॉर्म है एंड हमारा सबका एक ही आ, मतलब कि बोलो आइडेंटिटी है कि हम फाउंडर है। ऐसा नहीं कोई लीडर बड़ा है तो बहुत लोग हैं उसके नीचे अंडर्स में, इसका मतलब कभी भी ये नहीं है कि उसके अंडर में उतना ज़्यादा लोग है, इसका मतलब ये नहीं कि वो बहुत बड़ा फाउंडर है, आप छोटा फाउंडर हो, ऐसा नहीं है। सब फाउंडर है, हम सब इक्वली लेवल पर है। एंड ऐसा हमेशा बोलते हैं कि हम सब फैमिली है, है ना, हम सब फैमिली है। एंड इसका फैमिली का मतलब कि ऐसा कभी भी नहीं होता है कि हम फैमिली है, मतलब ये नहीं कि हम ऐसा मतलब ये लोग और फाउंडर्स के बीच में ही फैमिली है एंड कंपनी का टेक्निकल टीम के साथ, ऐसा नहीं है। हम फैमिली है, इसका मतलब है कि हम फाउंडर्स भी है, हम टेक्निकल टीम जो बैक एंड पे काम करते हैं वो भी है, एंड इसके अलावा जितने भी लोग हैं इस दुनिया में सब हमारा फैमिली है। सब कुछ जो गरीबी से जूझ रहा है, जिसको हम आगे बढ़ाना चाहते हैं, जिसके साथ हम काम करना चाहते हैं, जिसको ज़िंदगी सुधारना चाहते हैं, वो भी हमारा फैमिली का पार्ट है। ठीक है, यही ऐसा का मतलब होता है फैमिली का। तो हम एक साथ जुड़ेंगे, एक साथ जुड़ेंगे तभी तो एक साथ आगे बढ़ेंगे, इसलिए तो इतना सारा प्रॉब्लम्स आया। एंड ये प्रॉब्लम की बात करते हुए ऐसा नहीं ये बताया कि देखो प्रॉब्लम बहुत अच्छी चीज़ है। क्यों? क्यों अगर आप शुरू शुरुआत में प्रॉब्लम पे आ जाते हो तो प्रॉब्लम इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता। मतलब मतलब देखो आप शुरुआत में हो, कोई दिक्कत आ रहा है, आप प्रॉब्लम से जूझ रहे हो, वो सॉर्ट आउट कर रहे हो, लेकिन इसमें से आप सीख रहे हो, ये भूलना मत कि शुरू शुरू बाद में तो बहुत सारा प्रॉब्लम आएगा। कभी ये किसी ने नहीं किया, कभी ये कंपनी ऐसे नहीं बना, कभी इस तरह का कंपनी नहीं बना, एंड ये शुरुआत है। बहुत सारा कंपनी पहले से है जिनको मदद लेना पड़ा, एंड वो अगर चीट कर रहा है या कोई लोग है मतलब जो कंपनी से जुड़ रहे हैं, जो कंपनी का काम करते थे, वो बहुत लोग ऐसा था जो कंपनी के खाते थे, कंपनी पीते थे, कंपनी के साथ सैलरी लेते थे, लेकिन कंपनी का ही बुरा करता था। ऐसा भी बहुत लोग थे हैं। आप शायद बहुत लोग नहीं जानते इसके बारे में, बैक एंड का बातें नहीं जानते कि ऐसे कंपनी में बहुत लोग काम करता था जो कंपनी से साथ जुड़ के भी कंपनी का बुरा चाहता था। तो ऐसा ने उसको आइडेंटिफाई किया, ढूंढा एंड फिर उसको कंपनी से निकाला गया। फिर ऐसे लोग भी थे जैसे जैसे और भी कंपनी के बाहर भी थे एंड दूसरे कंपनी भी थे जिसके साथ हमारा कोलेब्रेशन हुआ, वो गलत लोगों से साथ मिल गए और गलत स्टेप उठाया गया, ऐसा भी हुआ है। लेकिन ऐसा इसका मतलब क्या बोल रहा है? ऐसा इसका मतलब ये बोल रहा है कि जो हुआ अच्छा हुआ। क्यों? क्यों अगर हम ये अभी तो हमने फाउंडेशन खड़ा किया ना, फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हुआ कि हमारा फाउंडेशन था जो वो हमारा पार्ट वन कंप्लीट हो गया। एंड इसके बीच में हम इतना सारा प्रॉब्लम, इतना सारा नेगेटिव पीपल्स, इतना सारा नेगेटिव चीज़ देख लिए कि हम उनसे बहुत चीज़ सीख गए, हम डेवलप हो चुके, हम उनसे आगे बढ़ चुके एंड हम इतना मैच्योर हो चुके इस बारे में कि हम दूसरे सेकेंड टाइम ये गलती नहीं करेंगे। जो पहला गलती था वो गलती था, हो गया, लेकिन हम उनसे सीख लिए। अभी सेकेंड टाइम जो और भी बड़ा होने वाला है, जो और भी लोग हमारे साथ जुड़ने वाले, आगे आने वाले लोग, हमारा नाम बढ़ने वाले, onpassive का नाम और भी ऊंचा होने वाला है, तब क्या होगा, तब ये सब प्रॉब्लम अगर आएंगे तो हम इजीली इसको हैंडल कर पाएंगे। समझ आए आपको असर की बात है। तो यही होता है एक थिंकिंग पैटर्न की चेंजिंग। जो बड़े आदमी होते हैं ना, जो जिसका विजन बहुत बड़ा, जिसका गोल बहुत बड़ा आता है, वो ऐसे सोचते हैं। और हमेशा हमारा फाउंडर्स में कुछ ऐसे भी लोग हैं जो छोटा सोचते हैं, सेल्फ लेवल पर, खुद के लेवल पर गेन सोचते हैं कि हमारा कब आएगा, ये सब सुन के हमारा क्या फ़ायदा, हमारा पैसा कब देगा ये बताओ, हमारा तो पैसे से मतलब है। देखो ऐसा नहीं चलता है, ऐसा हमेशा कभी नहीं चलेगा। अगर ऐसा ऐसा सोचते, सेल्फ गेन के बारे में सोचते, तो ऐसा बिजनेस कर लेते ना, इतना ज़्यादा फाउंडर्स जुड़ के क्या फ़ायदा है। सर आते बिजनेस करते खुद का पूरा, जैसे अदर्स कंपनी हर एक कंपनी करते, जैसे ये फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम चलाते हैं, मार्क जुकरबर्ग, इलोन मस्क, किसी को कुछ दे रहा है क्या? नहीं दे रहा है। वो सर्विस दे रहा है, आप सर्विस ले रहे हो, वो पैसा कमा रहा है। आप सोच रहे हो फ्री में फेसबुक चला रहा है, फ्री में व्हाट्सएप चल रहा है, लेकिन फ्री कुछ भी नहीं है, वो सब कुछ एड एडवर्ड मार्केटिंग है, उसके साथ डेटा बेचने वाला बहुत सारा काम होता है जो आप शायद नहीं जानते हो, ठीक है, कैसे इनकम होता है एक्चुअली। तो जो भी है छोड़ो इसकी बात। ऐसा ऐसा सोचते थे, ऐसा ऐसा अगर चाहते तो कर सकते थे, कोई बात नहीं। ऐसा सिर्फ सब्सक्रिप्शन फी में ही इतना पैसा आ जाता था, इतना बड़े कंपनी बन गए कि वो मतलब आप सोच नहीं सकते। लेकिन वो ऐसा नहीं किया, वो हमेशा हमारे बारे सोचते रहे, हम हमको कैसे पैसा दिया जाए वो सोचते रहे, ठीक है। ऐसे किया एंड हमारे साथ जुड़ा एंड हमको वो प्रॉपर वैल्यू एंड रिस्पेक्ट दिया गया, एक फाउंडर का तकमा दिया गया कि हाँ हम बोल सके कि हाँ हम फाउंडर है, हम पहले से जुड़े हैं एंड आज भी हमारे साथ ऐसा खड़े हैं, अभी भी आते हैं, देखते हो कि अभी तो कुछ दिन से लगातार आ रहा है ऐसा, क्योंकि अभी सब कुछ सॉर्टेड है, प्रॉब्लम सब सॉल्व हो गए, हो चुके हैं एंड कुछ टाइम के अंदर अंदर और भी ऐश बॉम्ब कुछ वगैरह आने वाले हैं। तो 2024 और भी बोल्ड जर्नी होने वाला है, बहुत कुछ आएंगे, तो धैर्य रखिए। Thank you so much. आप यहाँ पर ख़त्म करते हैं। वीडियो अच्छा लगा, सर का वेबिनार अच्छा लगा तो लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, हमारा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो वीडियो को सबके साथ शेयर करना है एंड चैनल को सब्सक्राइब करना है। Thank you so much. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.